एसएससी में आपका स्वागत है। मैं अरविंद सिंह आज आपके साथ मैप्स के कुछ बेसिक्स पे बात करने की कोशिश करूंगा। अगर आप मुझे सोशल मीडिया पे कनेक्ट करना चाहते हैं तो फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पे इन आईडीज़ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके साथ ही आपको पता होगा कि हमारे इस यूट्यूब चैनल पे इलेवन ट्वेल्थ के पीसीएमबी के साथ साथ जनरल कंपटीशन के भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स को हम धीरे धीरे ऐड कर रहे हैं, नए नए फैकल्टी को इंट्रोड्यूस करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है, अगर आपको इससे नॉलेज बढ़ती है तो अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके साथ साथ अगर वीडियो का आप पीडीएफ चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जो व्हाट्सएप का लिंक दिया गया है उसको प्रेस कीजिए और हमारे ग्रुप को ज्वाइन कीजिए। वहाँ आपको वीडियोज़ के सारे पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज हम पढ़ेंगे क्या, तो आज हम देखेंगे map किसे कहते हैं, map के टाइप क्या होते हैं और फिर हम लोग देखेंगे कॉन्टिनेंट के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले map क्या होता है, तो क्वेश्चन का जो सिंपल सा आंसर होगा उसका मतलब होता है, यहाँ पे सीधे सीधे लिखा भी गया है, a map is a symbolic representation of a selected characteristics of place usually drawn on a flat surface. इसका मतलब होता है कि एक फ्लैट सरफेस पे किसी दिए गए खास जगह के गुण को अगर आप सिंबल के रूप में रिप्रेजेंट करना चाह रहे हैं, अगर आप सिंबल के रूप में, संकेत के रूप में दिखाना चाह रहे हैं, तो वो map कहलाता है। अब सवाल कि map कितने प्रकार के हो सकते हैं, तो देखिए इसका कोई लिमिट नहीं है, कोई जवाब नहीं है। map अलग-अलग बहुत सारे अलग-अलग कैटेगरीज के हो सकते हैं। जैसे कोई बोलेगा कि मुझे फॉरेस्ट के हिसाब से बनाना है, जंगल के हिसाब से बनाना है, कोई कहेगा मुझे बारिश के हिसाब से बनाना है, कोई कहेगा पर्वत पठार को दिखाना है। तो इस हिसाब से अलग-अलग थीम पे बेसिस हो सकता है map. कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। जैसे आपके सामने यहाँ दो map दिख रहा है, पहला है पॉलिटिकल map, दूसरा है फिजिकल map. यहाँ पहले में अगर आप गौर से देखिएगा तो यहाँ पे ना एक बाउंड्री सा ऐसे बनते हुए आपको दिख रहा है, बहुत सारी ऐसी बाउंड्रीज बनी हुई है। ये है क्या, तो कंट्रीज है और उसका बॉर्डर कहाँ तक है ये दिखाया गया है। जबकि दूसरे में देखिएगा राइट हैंड की तरफ, तो इस map में कहीं से भी आपको कोई बाउंड्री नहीं दिख रही। ये इंडिया है, ये नेपाल है, ये चाइना है, लेकिन इन सब के बीच कोई बाउंड्री नहीं दिख रही है, क्योंकि ये बाउंड्री को दिखाने के लिए बना ही नहीं है। ये बेसिकली दिखाया गया है कहाँ पे कितने बारिश होती है, कहाँ पे जंगल कितने हैं, कहाँ पे डेजर्ट है, रेगिस्तान है, इस सब के हिसाब से बनाया गया है, किसी कंट्री के बॉर्डर के हिसाब से नहीं बनाया गया है। तो पहला जो है वो पॉलिटिकल map कहलाएगा, दूसरा जो है उसको हम लोग फिजिकल map कहेंगे। अब कॉन्टिनेंट की बात करते हैं, मतलब इसका हिंदी होता है महाद्वीप। महाद्वीप होता क्या है, तो महाद्वीप मतलब होता है कि यह ह्यूज लैंड मास, मतलब एक बहुत बड़ा स्थल का जो हिस्सा होता है वो महाद्वीप कहलाता है।
पूरे वर्ल्ड में जितने लैंड मासेज हैं उसको सात कॉन्टिनेंट में डिवाइड किया गया है, सात महाद्वीप में डिवाइड किया गया और उस महाद्वीप में बहुत सारे देश होते हैं। वो सात महाद्वीप है कौन से? तो फर्स्ट एशिया है, फिर अफ्रीका है, यूरोप है, ऑस्ट्रेलिया है, नॉर्थ अमेरिका है, साउथ अमेरिका है और अंटार्कटिका है। ध्यान रखिएगा हिंदी कुछ होता नहीं है, एशिया का हिंदी एशिया होता है, यूरोप का हिंदी यूरोप होता है, नॉर्थ अमेरिका मतलब उत्तरी अमेरिका, साउथ अमेरिका मतलब दक्षिणी अमेरिका। इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर नॉर्थ और साउथ को आप यहाँ से हटा दीजिए तो जितने कॉन्टिनेंट है वो जिस लेटर से शुरू होते हैं उसी पे ख़त्म हो। जैसे यूरोप को लेते हैं तो ई से शुरू होता है और जाके ई पे ही ख़त्म होता है। एशिया लेते हैं तो ए से शुरू होता है और जाके फिर लास्ट में ए पे ही फिनिश होता है। एक छोटा सा फैक्ट था, ऐसे मजाक में आपसे बहुत सारे लोग क्वेश्चन पूछ देते हैं। आगे देखते हैं, तो ये जो आपके सामने एक map दिख रहा है, इस map में है क्या? तो ये पूरे वर्ल्ड का एक रिप्रेजेंटेशन है पूरी दुनिया में कि ये बेसिकली दिखते कैसे हैं। मैं थोड़ा जूम कर रहा हूँ, आपको दिख रहा होगा। तो इसमें आप अगर फाइंड आउट करना चाहते हैं तो ईजिली आपको पता चल जाएगा कि ये जो पूरा पूरा हिस्सा है नॉर्थ अमेरिका है, ये साउथ अमेरिका है, ये अफ्रीका है, ये यूरोप है, ये एशिया है और ये जो है ऑस्ट्रेलिया है। आप कहिएगा ये तो छः छः ही है, सातवां कहाँ गया? तो देखिएगा बिल्कुल सदर्न कॉर्नर पे, बिल्कुल बीच में दक्षिणी हिस्से पे एक छोटा सा टापू की तरह दिख रहा है सफ़ेद कलर का, वो है अंटार्कटिका, वो सातवां है। अब इसको ध्यान से जूम करके देख लीजिएगा क्योंकि आगे हम लोग वीडियो में ना इसको एक एक करके सेपरेट कर करके देखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहला एशिया के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो आपको यहाँ से दिख रहा होगा ये जो map है जिसको मैं एक राउंड में घेरने की कोशिश कर रहा हूँ, ये एशिया है। तो एक क्वेश्चन कि एशिया किन से अपना बॉर्डर शेयर करता है, तो आप देख रहे हैं इधर यूरोप से करता है, ये अफ्रीका है और ये ऑस्ट्रेलिया है। यहाँ पे आप जाइएगा तो ये पूरा पूरा इंडियन ओशियन का पार्ट होता है, हिंद महासागर यहाँ पूरा पूरा है, अपना इंडिया कुछ ऐसे यहाँ पे दिख रहा है। अगर एरिया की बात करें तो इसकी जो टोटल एरिया है वो 44.58 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है, जबकि इसका पॉपुलेशन 446.27 करोड़ के आसपास में है। इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि जितना टोटल ओवरऑल लैंड मास है इस अर्थ पे, उसका अकेले 30 परसेंट, कितना? 30 परसेंट एशिया कवर करता है। मतलब सबसे बड़ा जो महाद्वीप है वो एशिया है और जनसंख्या के हिसाब से भी सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ पाई जाती है तो एशिया में ही पाई जाती है, क्योंकि पता है कि इसमें चाइना होता है, इसी में इंडिया है, जो दुनिया के सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाले दो टॉप कंट्रीज है। अगर एशिया को एक बड़े map पे ले जाना चाहें तो कुछ ऐसे दिखता है, इसको आप लोग अच्छे से ध्यान रखिएगा। और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट इसके साथ ये भी है कि इसके दो कंट्रीज़ हैं, जैसे आप रसिया को ले लीजिए, मतलब रूस को ले लीजिए, तो रूस जो है वो एशिया के साथ साथ यूरोप में भी फैला हुआ है। और दूसरा टर्की, तुर्की, ये भी एशिया के साथ साथ यूरोप तक फैला हुआ है। जैसे तुर्की का मैक्सिमम हिस्सा जो है वो एशिया में है, जबकि इसका एक बहुत बड़ा सिटी है इस्तांबुल, मूवीज़ में आप देखते होइएगा, वो यूरोप में पड़ता है। नेक्स्ट देखते हैं कि एशिया का सबसे बड़ा कंट्रीज़ क्या है, तो आपका नंबर वन पे रसिया आता है, नंबर टू पे चाइना आता है और नंबर थ्री पे इंडिया आता है। ध्यान रखेंगे कि इसमें जो एरिया दिखाया गया है ये हांगकांग, मकाऊ या जो टेरिटरी डिस्प्यूटेड होता है चाइना का, उसको इसमें इंक्लूड नहीं किया गया है। हमारा अगला कॉन्टिनेंट होगा अफ्रीका, मतलब अफ्रीका महादेश के बारे में देखने की कोशिश करेंगे। तो देखिएगा तो आपको पता चलेगा अच्छे से देखने पे कि अफ्रीका जो है इधर कुछ लगा हुआ है एशिया से, इधर लगा हुआ है यूरोप से। ये पूरा पूरा अटलांटिक ओशियन का हिस्सा है और ये पूरा पूरा इंडियन ओशियन का हिस्सा है। इसको ये जो लाइन अलग कर रही है एशिया से, वहाँ पे कौन सी सी है, तो आपको आंसर करना होगा रेड सी, मतलब लाल सागर। लाल सागर और स्वेज नहर ये दोनों अफ्रीका को एशिया से अलग करते हैं। इसका एरिया जो है वो 30.37 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है, जबकि पॉपुलेशन 121.61 करोड़ के आसपास में है। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट कि यहाँ पे जो एक छोटा सा टापू दिख रहा है, एक देश है जिसका नाम है मेडागास्कर, ये हिंद महासागर में है। और क्वेश्चन पूछता है कि किस कॉन्टिनेंट का पार्ट है, किस महाद्वीप का हिस्सा है, किस महादेश का हिस्सा है, तो आपका आंसर होगा क्या, अफ्रीका का हिस्सा है। एशिया ऑप्शन में देखकर कंफ्यूज हमको नहीं होना है। अगर सबसे बड़ी कंट्रीज़ की बात करें तो एक नंबर पे अल्जीरिया आता है, दो पे आता है कॉन्गो और तीन पे आता है सूडान। ये अफ्रीका की तीन सबसे बड़ी कंट्रीज़ होती है। नॉर्थ अमेरिका की बात करते हैं तो map में जो मैं एक बॉक्स बना रहा हूँ इसमें दो हिस्सा आपको दिखाई देता है। ऊपर वाला होता है नॉर्थ अमेरिका और नीचे वाला ये जो हिस्सा होता है उसको बोलते हैं साउथ अमेरिका। तो अभी हम लोग नॉर्थ अमेरिका देख रहे हैं, जस्ट इसके बाद साउथ अमेरिका को डिस्कस करेंगे। तो नॉर्थ अमेरिका की जो पॉपुलेशन है वो 57.9 करोड़ है, जबकि इसका टोटल एरिया जो है 24.71 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर तक ये फैला हुआ है। अब देखते हैं सबसे बड़ी कंट्रीज़। तो देखिएगा तीन इसमें मेजर कंट्रीज़ है। एक कनाडा, बहुत बड़ा एरिया है इसके पास पूरा ये, दूसरा है यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका और तीसरा है मैक्सिको। ध्यान रखना है ये जो एक छोटा सा हिस्सा आपको इस तरफ दिख रहा है वो कनाडा से लगा हुआ है, लेकिन वो कनाडा का पार्ट है नहीं, वो बिलोंग करता है यूएसए मतलब अमेरिका से। टॉप कंट्रीज़ का मैंने जैसे अभी नाम आपको बताया, कनाडा नंबर वन पे आता है, नंबर दो पे आता है यूनाइटेड स्टेट्स और नंबर तीन पे आता है मैक्सिको। अब देखते हैं साउथ अमेरिका के बारे में। तो साउथ अमेरिका का जो टोटल एरिया है वो 17.84 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है, जबकि इसका पॉपुलेशन 42.25 करोड़ है। सबसे बड़ी कंट्री की बात करें तो जैसा आपको यहाँ पे बिल्कुल क्लियर दिख रहा होगा, ये ब्राज़ील है, इस देश का नाम है ब्राज़ील। ये सबसे बड़ी कंट्री है किसका, तो साउथ अमेरिका का। दो नंबर पर आता है अर्जेंटीना और तीन नंबर पे आता है पेरू। तो आपको यहाँ से याद रखना है, नंबर वन पे है ब्राज़ील, टू पे है अर्जेंटीना, तीन पे है पेरू। आपको कभी-कभी क्वेश्चन में पूछ देता है कि इनको एक ऑर्डर में अरेंज कीजिए, सबसे बड़ा कौन है, उससे छोटा कौन है, उससे छोटा कौन है, तो कम से कम हर कॉन्टिनेंट का, हर महादेश का आपको तीन कंट्रीज़ का नाम याद रखना ज़रूरी है। आगे चलते हैं यूरोप। यूरोप के बारे में आपने पढ़ा ही होगा कि इसको कहा जाता है प्रायद्वीपों का महादेश, मतलब कि प्रायद्वीपीय महादेश। इसका मतलब क्या होता है कि इसका जो ये पूरा पूरा हिस्सा है ना, देखिए इसको अच्छे से ध्यान से देखिएगा तो ये बहुत ही कटा फटा हिस्सा है, बहुत ही ये डिस्टर्ब्ड है, कोस्ट कोस्ट लाइन बहुत ही डिस्टर्ब होता है, चारों तरफ से ऐसे कटा हुआ आपको कुछ ये दिखेगा। इसमें जो कंट्रीज़ है वो मेनली डेवलप कंट्रीज़ हैं और वेस्टर्न कंट्रीज़ ग्रुप में जाने जाती है। इसका अगर एरिया की बात करें तो एरिया बहुत ज़्यादा नहीं है, ten point one eight million square kilometre है, जबकि इसका पॉपुलेशन 74.14 करोड़ के पास पास में। अगर बड़ी कंट्रीज़ की बात करें तो रसिया सबसे बड़ी कंट्री है। अगर इसका एशिया का हिस्सा निकाल भी देते हैं फिर भी रसिया सबसे बड़ा है, रूस सबसे बड़ा है, यूक्रेन दो नंबर पे आता है और तीन नंबर पे आता है अपना फ्रांस। हमारा अगला कॉन्टिनेंट होगा, महादेश होगा ऑस्ट्रेलिया। अब ऑस्ट्रेलियन महादेश में ना बहुत सारी कंट्रीज है, जैसे ऑस्ट्रेलिया के साथ साथ न्यूजीलैंड है और बहुत सी छोटी छोटी नॉर्वे वगैरह बहुत छोटी छोटी कंट्रीज़ वहाँ पे और भी है, जिनको कंबाइंडली ओसनिया कहते हैं। क्या बोलते हैं नाम आप लोग याद रखिएगा, ओसनिया कहते हैं इनको कंबाइंडली। ये जो आपको ब्राउन कलर में दिख रहा है ना, ये पूरा पूरा ऑस्ट्रेलियन कॉन्टिनेंट होता है। इसका एरिया की अगर बात करें तो 86 लाख स्क्वायर किलोमीटर के आसपास की इसकी एरिया है और 3 करोड़ 90 लाख के आसपास इसका पॉपुलेशन है। काफ़ी यहाँ पे ज़्यादा लोग रहते हैं। अगर इसके सबसे बड़ी कंट्री की बात करें तो ऑब्वियसली ऑस्ट्रेलियन कॉन्टिनेंट या ओसनिया का सबसे बड़ा कंट्री ऑस्ट्रेलिया ही है, नंबर वन कंट्री ऑस्ट्रेलिया है। अगला है अंटार्कटिका। आपको फिगर देख के बिल्कुल map देख के क्लियर हो गया होगा कि ये बिल्कुल वाइट कलर का दिख रहा है, इसीलिए इसका नाम भी रखा जाता है वाइट कॉन्टिनेंट, मतलब श्वेत महादेश, श्वेत महाद्वीप। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब कि इस पे बारहों महीने हमेशा बर्फ़ जमे रहते हैं, पूरा बर्फ़ से ढका रहता है, मतलब टेम्परेचर काफ़ी कम होता है, तापमान काफ़ी कम यहाँ पे रहता है। यहाँ पे पॉपुलेशन की बात कीजिएगा तो पॉपुलेशन फिक्स इसका नहीं होता है, नहीं के बराबर लोग रहते हैं। अगर टेम्परेचर बहुत अच्छा है, रहने के लायक है, तो वहाँ पे लगभग पाँच हज़ार तक मैक्सिमम लोग मिल सकते हैं। और टेम्परेचर अगर थोड़ा सा टफ होता है, चैलेंजिंग होता है, तो वहाँ पे लगभग एक हज़ार या उससे कम लोग भी देखने को मिल सकते हैं। एरिया की बात करें तो काफ़ी बड़ा एरिया कैप्चर करता है ये। ये one crore forty two lakhs square kilometre का एरिया कवर किए हुए हैं। और इंटरेस्टिंग बात, ये किसी एक देश को बिलोंग नहीं करता है, किसी एक देश के इस पर कब्जा नहीं है। इसमें बहुत सारे छोटे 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 ना यहाँ पे स्टेशंस बने हुए हैं जिसको बोलते हैं रिसर्च स्टेशन। मतलब यहाँ सिर्फ साइंटिस्ट जो होता है क्लाइमेट चेंजिंग से जुड़े, जो जलवायु परिवर्तन है उससे जुड़े शोध के लिए यहाँ पे जाते हैं अलग-अलग कंट्रीज से। भारत ने भी अपना वहाँ पे एक रिसर्च स्टेशन बना रखा है। आपको नाम अगर याद है तो कमेंट में बताइए, नहीं तो हम अगले लेक्चर में उस पर बात करेंगे। ये एनालिसिस था इस पूरे टॉपिक का। होप आपको अच्छा लगा होगा, आपकी नॉलेज में कुछ फ़र्क पड़ा होगा, आपको थोड़ी सी जानकारी मिली होगी। हमारे इस पूरे पूरे वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगले लेक्चर में हम बात करेंगे ओशंस के बारे में और किसी दूसरे टॉपिक के बारे में। Thank you for watching this lecture. Thank you very much.